दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल हिंदी टूटोरियल्स को और इस बेल आइगन को दबा दीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हेलो ये नमस्कार दोस्तो मैं हू की संसरो जोर आप देख रहे हमारे यूटूब चैनल हिंदी टूटोरियल्स दोस्तो आपके नोटिफिकेशन बार में क्या होगा ज्यादा ज्यादा यहाँ पर वाइफाई होगा डेटा होगा सिम कार्ट होगा फ्लेश लाइट होगा बैट तो अगर आप भी चाहते हैं अपने नोटिफिकेशन बार में ऐसे एप्लिकेशन को एड़ करना तो इस वीडियो मैं आपको बताने हो लाँ कुछ सेटिंग्स जो आपको करने होगे जिहां दोस्तो तो उसके लिए सबसे पहले आप इस वीडियो को कर दिजेगा लाइक और एप्लिकेशन सिर्फ और ओर और नॉगट की वर्जन में ही सपोर्ट करेगी पहले आपको बता देता हूँ और इससे कमे वर्जन है तो आपकी मोबाइल फोन में ये एप्लिकेशन सपोर्ट नहीं करने वाला तो आप अपने मोबाइल का वर्जन चेक कर लिए उसके बाद इसपे क्लिक कर देना है इसपे क्लिक करेंगे तो कुछी इस अपको इंटरफेस दिखाई देगा यहाँ पर आपको देख लिए दिखाई दे रहा है F-shortcut 1,2,3,4,5 तो simply आपको इसे enable कर लेना है यहाँ से देख लिए enable करेंगे तो आपको यह जो है blue color में यहाँ जो होने लगेगा जैसा कि आप देख सकते हैं तो इसे भी enable कर लेते हैं यहाँ पर आप देख लिए मैंने 3 enable कर लिया है उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक चले जाना है उसके बाद दोस्तों आपको अपना notification बार नीचे करना है नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक pencil क icon दिखेगा यहाँ पर आप देख लिए जिसको edit बोलते हैं या फिर यहाँ पर 3 dot दिखेगा यहाँ पर click करेंगे तो आपको button order मिल जाएगा या फिर edit option मिल जाएगा तो simply मैं यहाँ पर click कर देता हूँ मेरा सामने है तो इस पर click करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस पर आपको इंटरफेस दिखाई देगा यहाँ पर नीचे आना है यहाँ पर आपको 3 मिल जाएगे मैंने वहाँ पर 3 enable किये थे app shortcut यहाँ पर आप देख लिए तो simply इसे drag करके उपर लेके चले जाना है यहाँ पर आप देख लिए उपर लाके यहाँ इसे लगा देना तो उसके बाद वापस से एक बार नीचे कीजिए यहाँ पर आपको जो है ऐसा कुछ इस टाइप के इंटरफेस दिखाई देगा तो simply आपको इस पर क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सारे के सारे application जो है आ जाएंगे यहाँ पर आप देख लिजे थोड़ यहाँ पर आप देख लिजे तो यह application यहाँ पर जो है add हो जाएंगे वैसे इसे भी आपको कर देना है उसके बाद दोस्तों आप direct जो है कोई भी application को open करना चाहते तो यहाँ से direct जो है जो set की रहेंगे open कर सकते जैसा कि यहाँ पर आप देख लिजे कुछ इस टाइप से य बताना अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगाए तो यार इस वीडियो को ठोबो लाइक और इस चैनल को खलो सब्सक्राइब क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए डेली एक नए नए वीडियो आते रहते हैं ठेंकियो दॉस्तों